उस तिन सवेरे छे बजे मैं अपने शहर से दूशरे शहर जाने के लिए निकला मैं रेल्वे स्टेशन पहुँचा पर देरी से पहुँचने के कारण मेरी ट्रेन निकल चुकी थी मेरे पास साड़े नौकी ट्रेन के लावा कोई चारा नहीं था मैंने सोचा कहीं नाश्टा कर लिया जाए बहुत चोड़ की भूक लगी थी मैं होटल की योर जा रहा था अचानक रास्ते में मेरी नजर फुटपात पर बैठी दो बच्चों पर पड़ी दोनों लगपक दस बारा साल की रहे होंगे बच्चों की हालत बहुत खराब हो चुकी थी कमजोरी के कारण अस्ति पिंजर साफ दिखाई दे रहे थे वे भूखे लग रहे थे छोटा बच्चा बड़े को खाने के बारे में कह रहा था बड़ा उसे चुप कराने की कोशिश कर रहा था मैं अचानक रुख गया दोड़ती भागती जिन्दगी में यह ठहर से गई जीवन को देख मेरा मन भर आया सोचा इन्हें कुछ पैसे दे दिये जाए मैं उन्हें 10 रुपे देकर आगे पड़ गया तुरंत मेरे मन में एक विचार आया कितना कंजूस हूँ मैं 10 रुपे में क्या मिलेगा चाय तक धंग से ना मिलेगी स्वेम पर शहर माई फिर वापस लोटा मैंने बच्चों से कहा कुछ खाओगी बच्चे थोड़े असमंजस में पड़े मैंने कहा बेटा मैं नास्ता करने जा रहा हूँ तुम भी कर लो फिर दोनों भूप के करन तयार हो गई उनके कपड़े गंदे होने से होटल वाले ने डाट दिया और भगाने लगा मैंने कहा भाई साब उन्हें जो खाना है वो उन्हें दो मैं पैसे दूँगा होटल वाले ने आश्चरे से मेरी योर देखा उसकी आँखों में उसके बरताव के लिए शर्म साफ दिखाई दी बच्चों ने नाश्ता मिठाई वल्लसी मांगी सेल्फ सर्विस के कारण मैंने नाश्ता बच्चों को लेकर दिया बच्ची जब खाने लगे उनके चहरे की खुशी कुश निराली ही थी मैंने बच्चों को कहा बेटा अब जो मैंने तुमें पैसे दिये हैं उसमें एक रुपे का शेंपू लेकर हैंड़ पम के पास नहा लेना और फिर तुपेहर शाम का खाना पास की मंदीर में चलने वाले लंगर में खा लेना और मैं नाश्ते के पैसे देकर फिर अपनी दोड़ती दिन चर्या की और बढ़ निकला वहां आसपास की लोग बड़े सम्मान के साथ देख रहे थे होटल वाले के शब्द आदर में परिवर्थित हो चुकी थी मैं स्टेशन की और निकला थोड़ा मन भारी लग रहा था मन थोड़ा उनके बारे में सोच कर दुखी हो रहा था रास्ते में मंदीर आया मैंने मंदीर की और देखा और कहा हे भगवान आप कहा हो इन बच्चों की ये हालत ये भूग आप कैसे चुब बैठ सकते हैं दूसरे ही शण मेरे मन में विचार आया पुत्र अभी तक जो उन्हें नाश्ता दे रहा था वो कौन था क्या तुम्हें लगता है तुमने वह सब अपनी सोच से किया मैं स्तब्द हो गया मेरे सारे प्रश्ण समाप्द हो गए ऐसा लगा जैसे मैंने इश्वर से बात की हो मुझे समझ आ चुका था हम निम्मित मात्र हैं उसके कारे कलाब के वो महान है भगवान हमें किसी की मदद करने तब ही बेशता है जब वह हमें उस काम की लायक समझता है किसी मदद को मना करना वैसा ही जैसे भगवान के काम को मना करना अदे आपको कोई भूका या लाचार मिले कि आप से कुछ खाने के लिए मांगे तो आप अपने सामर्द्य अनुसार मदद जरूर करें क्योंकि स्वेम भगवान ने आपको इस काम के लिए चुना है चलिए आज की सुहानी सुबह का शुभारम करें कुछ इसी संकल्प के साथ कि भिख्षा वृति को हम बढ़ावा ना दें लेकिन अशक लाचार और भूके की मदद हम जरूर करें इशुर से प्रारतना हमें सत्पुद्धी परदान करें और इस लायक बनाएं हम बदलेंगे युग बदलेगा हम सुधरेंगे युग सुधरेगा पहले आप अपना आप सुधारे आओ यारो मिल जुलकर हम मानवता का रूप निखार अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और कमेट में जरूर बताएए कि कैसी लगी आपको ये स्टोरी मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ ऐसी ही स्टोरी के साथ तब तक के लिए हसते रहे और औरों को भी खुश रखिए धन्यवाद